दोस्तों नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का मेरे चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में हम आप सभी को बताने वाले हैं, ये जो हमारा Angle grinder आता है, Angle grinder या फिर जो Angle cutter होता है उसके बारे में कि इसमें इसके काम कैसे करता है, इसके अंदर का जो सर्किट होता है क्या क्या होता है। और दोस्तों इसमें एक मोस्टली प्रॉब्लम आता है, स्पार्किंग का प्रॉब्लम। यहाँ पे जब कभी कभी ये पुराना हो जाता है तो इसमें यहाँ पे स्पार्क आने लगता है। जब भी हम पावर ऑन करते हैं तो इसमें स्पार्किंग आने लगता है। तो वो स्पार्क क्यों आता है, उसका रीज़न क्या है और उसका सोल्यूशन क्या है, वो हम इसमें बताने वाले हैं आपको। और इसमें बताएंगे कि हम कैसे इसको ठीक कर सकते हैं। दोस्तों इसमें instrumentation जो कि सी एंड आई का भी बहुत सारा इसमें फंक्शन है, इसीलिए हम सोचे कि इसको बता देते हैं, क्योंकि इसमें हमारा जो instrumentation का भी बहुत सारा इसमें दिया गया है, इलेक्ट्रिकल और instrumentation का इसमें कुछ पार्ट है, टोटली तो इलेक्ट्रिकल का ही है, तो इसमें कुछ instrumentation का भी लगा रहता है। तो इसीलिए हम सोचे बताना बेटर रहेगा ताकि सब आपको समझ में आ सके कि अगर आपके घर पे भी अगर कोई ऐसा कुछ प्रॉब्लम आता है तो आप खुद से इसको ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों, ये हमारे एक जीके कंपनी का है, यहाँ पे लिखा हुआ है जीके कंपनी का ये हमारा Angle grinder है। इसको कटर और grinder दोनों के रूप में यूज कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे हम इसका व्हील लगता है, व्हील हम जिस टाइप का लगाएंगे उस वैसा ही काम करेगा। अगर आप grinder का व्हील लगाते हैं तो grinder का यूज कर सकते हैं, अगर आप इसका कटर के लिए लगाते हैं तो कटिंग के तरह इसका यूज कर सकते हैं। तो ये दोस्तों आप यहाँ पे इसका डिस्क्रिप्शन दिया गया है दोस्तों, देख सकते हैं हमारा जीके का यहाँ पे मॉडल नंबर लिखा है जीके आठ सौ एक एक Angle grinder, और यहाँ पे इसका पावर लिखा रहता है। तो ये टोटल 850 वाट का है दोस्तों। और ये इसका वो दिया फेज दिया गया रहता है हंड्रेड एम एम। तो ये सारा इसका डिस्क्रिप्शन यहाँ पे दिया गया रहता है। तो दोस्तों चाहे वो किसी भी कंपनी का हो, ये तो उतना ब्रांडेड कंपनी नहीं, लेकिन कोई भी ब्रांडेड हो या चाहे अनब्रांडेड कंपनी जो भी हो, सारा का वर्किंग फंक्शन सेम ही रहता है। ये हमारा Angle grinder आता है। तो दोस्तों एक एक करके इसके बारे में आपको बताते हैं कि इसमें कौन कौन से पार्ट्स होता है, क्या क्या होता है। दोस्तों सबसे पहले ये हमारा इसका पावर केबल है, इसमें 220 वोल्ट का पावर देते हैं हम इसमें। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए पीछे साइड में यहाँ पे हमारा ऑन ऑफ स्विच दिया रहता है। तो अपने दोस्तों जो instrumentation वाले जो होंगे या इलेक्ट्रिकल, उनको पता होगा कि हमारा यहाँ जो एक स्विच दिया रहता है वो एन एन सी टाइप का स्विच रहता है। तो इसके लिए हम ऑन ऑफ करने के लिए यूज करते हैं यहाँ पे। तो दोस्तों ये हमारे पीछे आप इसका पावर ऑन ऑफ का स्विच दिया गया रहता है। और दोस्तों ये हमारा देखिए यहाँ पे बटन दिया गया रहता है, तो कितने लोगों को पता नहीं रहता है कि ये बटन किस लिए दिया गया रहता है। तो दोस्तों ये जो हमारा बटन है इसको लॉक बटन बोलते हैं। तो ये लॉक बटन का काम करते हैं दोस्तों, जब हम इसमें व्हील चेंज करना रहता है तो व्हील चेंज करने के टाइम दोस्तों ये आउटर जो फ्लेंज है, इसको हम फ्लेंज बोलते हैं, इस फ्लेंज को खोलना पड़ता है। तो दोस्तों जब हम खोलते हैं तो ये पूरा घूमने लगता है, इसीलिए दिक्कत आती है खोलने में। तो इसके लिए यहाँ पे एक लॉक बटन दिया गया है, जब इसको आप प्रेस करते हैं तो ये हमारा जो स्पिंडल है, जो स्पिंडल जो मूव नाचता है वो लॉक हो जाता है। तो लॉक होने के बाद जब हम इसको फ्लेंज को खोलते हैं दोस्तों तो हमारा फ्लेंज ओपन हो जाता है, खुल जाता है और हम इसमें व्हील चेंज कर लेते हैं। तो ये स्पिंडल को लॉक करने के लिए यहाँ पे लॉक बटन दिया गया रहता है। तो इसका बस वही काम रहता है स्पिंडल को लॉक करने के लिए। अब दोस्तों इसका और पार्ट्स के बारे में बताते हैं। तो दोस्तों इसका मेन बॉडी होता है, बॉडी यानी स्टेटर बॉडी, इसके अंदर में आर्मेचर दिया गया रहता है। और ये हमारा गियर बॉक्स है, गियर यानी कि इसके अंदर में हमारा दो गियर दिया गया रहता है, एक स्ट्रेट गियर रहता है और एक Angle गियर रहता है। तो दो इसमें गियर का सेट रहता है। तो वो हम आपको खोल के आगे दिखाने वाले हैं कि अंदर क्या क्या है। और इसको भी खोल के आपको दिखाते हैं दोस्तों। यहाँ पे दिया गया रहता है हमारा दो कार्बन ब्रश रहता है। तो दोस्तों इसमें कार्बन ब्रश Angle grinder या कटर में जो हमारा कार्बन ब्रश क्यों दिया गया रहता है वो भी हम आपको बताने वाले हैं कि उसका काम क्या रहता है यहाँ पे। तो चलिए इसको खोलते हैं, फिर खोल के आपको दिखाते हैं कि इसके अंदर क्या क्या रहता है। तो दोस्तों यहाँ पे ये चार स्क्रू है, इस चारों स्क्रू को हम खोल लेंगे पहले। आप देख सकते हैं दोस्तों ये हमारा इसमें लुब्रिकेंट लगा हुआ है। तो इसके अंदर दोस्तों दिया गया है एक गियर दिया गया रहता है, इसके अंदर में एंगल गियर रहता है जो कि इसको एंगल का रोटेशन प्रोवाइड कराता है, एंगल में रोटेट करता है। तो यहाँ पे गियर बॉक्स का पूरा सेट है, इसके अंदर पे वोरिंग वगैरह सब गैस्केट वगैरह जो भी रहता है गियर के साथ वो सब इसमें दिया गया रहता है। और एक गियर यहाँ पे रहता है। तो दोस्तों दोस्तों तो दोस्तों ये जो गियर होता है इसको स्पाइरल बेवल गियर बोला जाता है। दो गियर होते हैं, ये हमारा एक आर्मेचर पे होता है और दूसरा यहाँ पे रहता है दोस्तों फ्लेंज जो होता है उसमें लगा रहता है। तो दोनों जो गियर होता है उस गियर को स्पाइरल टाइप का एक है, स्पाइरल टाइप में दिया गया है गियर, इस पर खांचे जो बने हैं वो स्पाइरल टाइप में बना हुआ है, तो इसलिए उसको स्पाइरल बेवल गियर बोलते हैं। बेवल गियर एक इसमें रहता है, यानी कि एक आर्मेचर पे रहता है और एक इसमें गियर बॉक्स के अंदर दिया रहता है जो फ्लेंज के साथ स्पेंडल के साथ में जुड़ा रहता है। तो ये हमारे दो गियर होते हैं, bevel gear, spiral bevel gear इसको बोलते हैं। उसके बाद दोस्तों ये हमारे एक गाइड प्लेट दिया गया रहता है। ये एक गाइड प्लेट हमारा इसको गाइड करने के लिए रहता है, बॉडी को गाइड करने के लिए। और दोस्तों चलिए इसके हम आपको दिखाते हैं कि इसको हम बाहर कैसे करते हैं, इसका जो अंदर का आर्मेचर होता है वो आर्मेचर को हम बाहर कैसे करते हैं। तो दोस्तों ये जो हमारा होता है एक मोटर के अंदर का जो फंक्शन होता है, जो हमारा इंडस्ट्री में जो भी छोटे मोटे जो मोटर होते हैं तो सेम उसी प्रिंसिपल पे भी काम करते हैं। इसके अंदर भी एक मोटर फिट रहता है, उसी मोटर के दो पार्ट होते हैं, एक स्टेटर एक आर्मेचर। तो दोस्तों स्टेटर होता है हमारा जो फिक्स रहता है, नॉन मूवेबल होता है, और जो आर्मेचर होता है वो आर्मेचर यानी कि जो रोटेटर होता है, रोटेटर के का जो एक पार्ट होता है आर्मेचर, तो वो मूवेबल रोटेट होता है, तो उसको उसी को रोटर भी बोलते हैं, जो कि पूरा रोटेट होता है। तो दोस्तों हमारा स्टेटर जो होता है वो सब बाहरी जो वाइंडिंग किया गया रहता है, इसके बॉडी में जो वाइंडिंग रहता है वो होता है हमारा स्टेटर, और जो रोटेट करता है उसके ऊपर भी जो वाइंडिंग रहता है आर्मेचर, वो हमारा रोटर होता है, जो कि रोटेट करता है इसमें ऑन करने पे। तो चलिए दोस्तों इसको हम बताते हैं कि इसको हम बाहर कैसे करेंगे। तो दोस्तों इसको बाहर करने के लिए हम सबसे पहले इसको इधर साइड से लूज करेंगे, और लूज करने के बाद यहाँ पे जो कार्बन ब्रश दिया गया रहता है उस कार्बन ब्रश को बाहर करेंगे, क्योंकि जो हमारा कार्बन ब्रश है वो इस आर्मेचर के साथ में अटैच रहता है। जब तक उसको हम बाहर नहीं करेंगे कार्बन ब्रश को, तब तक ये हमारा ये आर्मेचर होता है वो बाहर नहीं निकलेगा। तो दोस्तों चलिए सबसे पहले हम यहाँ से इसको दोनों प्लग को, साइड प्लग जो है उसको कवर को हटा लेंगे। हटाने के बाद फिर इसको कवर को ओपन करके फिर हम आपको दिखाते हैं कि आर्मेचर को कैसे बाहर करते हैं। फिर अपने आप पता चल जाएगा इसमें प्रॉब्लम क्या था जिसकी वजह से इसमें स्पार्क आ रहा था। तो चलिए सबसे पहले इस प्लग को खोल के बाहर करते हैं। ये पीछे साइड के देखिए दो बोल्ट दिया है, इसको भी हम लूज करेंगे। ताकि जो हीट होता है तो उसका हीट यहाँ से बाहर भी आ सकता है, तो उसके लिए एक साइड से साइड प्लग दिया गया रहता है एज ए कवर। और दोस्तों यहाँ पे देखिए यही हमारा होता है कार्बन ब्रश। यहाँ पे देखिए एक स्प्रिंग टाइप का वाइंडिंग स्प्रिंग रहता है, वाइंडिंग टाइप का कॉइल टाइप का एक स्प्रिंग रहता है, और उसके साथ में यहाँ पे कार्बन ब्रश अटैच रहता है। आपको अभी दिखाते हैं कि कार्बन ब्रश कौन सा होता है, उसको खोल कर बाहर करेंगे। तो दोनों साइड में देखिए दोस्तों, इस साइड में भी कार्बन ब्रश दिया गया रहता है, यहाँ पे स्प्रिंग के साथ कार्बन ब्रश अटैच रहता है। अब दोस्तों अभी हम आपको बताते हैं कि कार्बन ब्रश का काम क्या रहता है। उसके पहले हम इसको पहले इसको बाहर करेंगे। तो इसको बाहर करने के लिए दोस्तों सबसे पहले हमको कार्बन ब्रश जो होता है उसको हमको बाहर करना रहता है।
दोस्तों जो दुकान उकान पे जो मिस्त्री होते हैं उसको ओनली कार्बन कार्बन बोला करते हैं, लेकिन उनको ये रियल में पता नहीं रहता है कि इसका एक्चुअल काम क्या रहता है। तो इसलिए हम सोचे कि आपको एक्चुअल पता होना चाहिए कि इसका कार्बन नहीं होता, ये कार्बन ब्रश होता है। और ये कार्बन ब्रश जो होता है दोस्तों अलग अलग कार्बन मटेरियल का बना रहता है। तो दोस्तों इसको ओनली कार्बन नहीं, इसको कार्बन ब्रश बोला जाता है। और इसका जो दोस्तों काम होता है, ये कार्बन ब्रश का काम है आर्मेचर और जो स्टेटर होता है, आर्मेचर और स्टेटर के बीच में करंट का जो सप्लाई करने के लिए यहाँ पे दिया गया रहता है कि ये नॉन मूवेबल यहाँ पे फिक्स रहता है। और ये जो हमारा आर्मेचर होता है, आर्मेचर के आर्म पे यहाँ पे वो टच में रहता है, जैसे आर्मेचर घूमता रहता है। तो दोस्तों ये पावर कनेक्ट रहता है, तो यानी ये हमारा स्टेटर और आर्मेचर के बीच में पावर ट्रांसफ़र करने के लिए यहाँ पे हम कार्बन ब्रश का यूज किया गया रहता है। बाकी दोस्तों अगर इसके बारे में पूरा डिटेल्स जानना हो तो आप आप कमेंट करके पूछ सकते हैं कि ये कैसे काम करता है, पावर कैसे ट्रांसफ़र करता है। लेकिन यहाँ पे इतना हम बता, इसको बस बताते हैं कि इसका जो यूज किया गया रहता है वो स्टेटर और जो हमारा आर्मेचर होता है यानी कि रोटर होता है, उन दोनों के बीच में पावर ट्रांसफ़र करने के लिए, करंट ट्रांसफ़र करने के लिए यहाँ पे कार्बन ब्रश का यूज किया गया रहता है। तो दोस्तों सबसे सबसे पहले आपको बताते हैं कि यहाँ पे इसको खोल के पहले दोनों साइड का निकाल के बाहर कर लेते हैं यहाँ पे कार्बन ब्रश को। तो कार्बन ब्रश को दोस्तों बाहर करने के लिए देखिए यहाँ से फिक्स किया गया रहता है स्क्रू के साथ। एक यहाँ पे स्क्रू दिया गया है, दूसरे वाले के पास यहाँ पे भी स्क्रू दिया गया है। तो दोस्तों दोनों को हम लूज कर लेते हैं, फिर ये हमारा बाहर आ जाएगा। ये हमारा लूज हो गया। अब दोस्तों ये दोनों लूज हो गया तो हमारा कार्बन ब्रश आराम से बाहर आ जाएगा। ये देखिए यही है हमारा कार्बन ब्रश, इसी को हम कार्बन ब्रश बोलते हैं। और ये देखिए हमारा जो क्वाइल टाइप का स्प्रिंग है, इसको क्वाइल टाइप स्प्रिंग बोलते हैं क्योंकि ये क्वाइल टाइप में लपेटा गया रहता है। तो ये क्वाइल टाइप स्प्रिंग है और यही है हमारा कार्बन, इसको कार्बन ब्रश बोलते हैं। तो ये हमारा कार्बन ब्रश हो गया। और दोस्तों एक इस साइड में रहता है और एक दूसरे साइड में रहता है, इसको भी यहाँ से निकाल लेते हैं। ये देखिए ये हमारा दोनों बाहर हो गया। अब दोस्तों इसमें देख सकते हैं दोनों में पावर का केबल इसमें कनेक्ट रहता है, तो यही इसमें पावर केबल कनेक्ट रहता है दोस्तों। तो ये जो देखिए हमारे जो कार्बन ब्रश है, तो ये हमारा जो आर्मेचर होता है, आर्मेचर पे चिपका रहता है, कंटेक्ट में रहता है कंटिन्यूअस। तो ये कंटेक्ट में रहता है, तो जब हम यहाँ से पावर स्विच ऑन करते हैं तो आर्मेचर और रोटर के बीच में पावर ट्रांसफ़र करने का काम करता है ये, क्योंकि ये रोटर जो होता है वो नाचता रहता है और ये जो कार्बन ब्रश होता है एकदम सॉफ्ट होता है, इस पर ये टच में रहता है, तो स्टेटर और इसके बीच में पावर ट्रांसफ़र होता रहता है। तो इसका काम यही रहता है दोस्तों। तो दोस्तों ये कभी-कभी ज़्यादा घिस जाता है, तो घिस जाता है तो ये काम नहीं करता है प्रॉपर, तो इसलिए हमारा ये ख़राब हो जाता है, तो चलता नहीं है। तो हम इसको चेंज करेंगे तो ये अपने आप सही हो जाएगा।
तो ये प्रॉब्लम आता है दोस्तों जब हमारा ये नहीं चल रहा है, हमारा जो भी कटर है या फिर grinder अगर नहीं चल रहा है तो यानी कार्बन ब्रश का प्रॉब्लम आ रहा है। तो अगर तो कार्बन ब्रश प्रॉब्लम आएगा तो हम कार्बन ब्रश यहाँ से आराम से अपने अपने आप से खुद से आप चेंज कर सकते हैं, तो ये अपने आप सही हो जाएगा। अब दोस्तों कभी कभी हमारा जो ऑन ऑफ स्विच है इसका भी प्रॉब्लम आ जाता है। ये हमारा N O N O N C type का स्विच रहता है, ये अंदर से इसका कंटेक्ट खराब हो जाता है तो ये हमारा काम नहीं कर, करता है। तो आप इसको खोल के अंदर से देख के सही कर सकते हैं, क्लीनिंग करके, या फिर अगर ये ख़राब हो गया है, कहीं से डैमेज हो गया है, तो आप, आप अलग से एक इसका, इसका एक ऑन ऑफ स्विच ला के इसमें डाल सकते हैं, तो ये अपने आप सही हो जाएगा। अब दोस्तों एक मेन जो हमारा प्रॉब्लम आता है स्पार्किंग वाला प्रॉब्लम। तो स्पार्किंग का दोस्तों प्रॉब्लम कब आता है? स्पार्किंग का मेन प्रॉब्लम है कि मान लीजिए हमारा एक grinder है, grinder का जो मैक्सिमम लोड है वो तीन एम्पियर का लोड है। तीन एम्पियर यानी कि हम जब इसको grinder को चलाते हैं तो तीन एम्पियर का लोड लेके चल रहा है। तो दोस्तों तीन एम्पियर का लोड कब लेता है? जब ये स्मूथली अपने नॉर्मल स्पीड से जो इसका फिक्स आरपीएम है उस पर अगर ये चल रहा है तो हमारा तीन एम्पियर का लोड ले रहा है। लेकिन जब दोस्तों इसमें प्रॉब्लम आता है यानी कि जाम चलेगा तो ये हमारा जो रोटर है उसके ऊपर ज़्यादा जब लोड आएगा तो लोड आएगा तो इसका करंट बढ़ जाएगा। तो दोस्तों जब करंट बढ़ जाएगा तो इसका मैक्सिमम जो कैपेसिटी है उससे ज़्यादा अगर करंट लेने लगेगा तो स्पार्किंग होने लगती है। अब दोस्तों इस, अब ये ज़्यादा लोड क्यों आ सकता है? ज़्यादा लोड आने का रीज़न है कि यानी तो आर्मेचर कचरा लुब्रिकेंट या तो ख़त्म हो गया है या फिर ज़्यादा उसके अंदर कचरा भर गया है, या एक दूसरा हो सकता है दोस्तों जो कि हमारा जो आर्मेचर हो गया है वो डैमेज हो गया है कहीं पे। जो डैमेज होने की जो हमारे ये कार्बन जो ब्रश होता है वो कार्बन ब्रश जो इसमें रहता है उसके कंटेक्ट में, ये बीच बीच में उसमें फंस रहा होगा, तो उसके वजह से इसका कंटेक्ट ये इस पर लोड आर्मेचर के ऊपर ज़्यादा लोड आ रहा है, तो इसीलिए यहाँ पे ये स्पार्क होने लगता है। इसके बार बार जब भी आप स्विच ऑन करेंगे तो ये स्पार्क होने लगता है। जैसा कि हमने शुरू में आपको दिखाया है वीडियो में कि जैसे हम इसका पावर ऑफ कर ऑन कर रहे हैं तो यहाँ पे स्पार्किंग होने लग रहा है, बहुत तेज वाइब्रेट हो रहा है। तो दोस्तों चलिए अभी आपको दिखाते हैं, इसका आर्मेचर बाहर करते हैं और फिर दिखाते हैं कि एक्चुअल में क्या इसमें प्रॉब्लम है। अभी दोस्तों हम इसको बाहर कर चुके हैं दोनों कार्बन ब्रश को, तो ये हमारा जो एक ये आर्मेचर आराम से बाहर आ जाएगा। तो इसको बाहर करने के लिए सबसे पहले गाइड को हम बाहर कर लेंगे। ये देखिए ये हमारा बाहर आ गया। तो दोस्तों यही था हमारा मेन आर्मेचर, इसी को हम आर्मेचर बोलते हैं। ये जो हमारा पार्ट है इतना, इसको हम आर्मेचर बोलते हैं। एक्चुअली दोस्तों ये पूरा सेट जो होता है हमारा रोटर होता है, और रोटर के ऊपर ये जो हमारे खांचे बने रहते हैं इन्हीं को हम आर्मेचर बोलते हैं। इस आर्मेचर के ऊपर देखिए हमारा वाइंडिंग किया गया रहता है, कॉपर वायर के इस पर वाइंडिंग किया गया है, तो इसको हम बोलते हैं आर्मेचर। और ये पूरा जो सेट है इसको हम रोटर बोलते हैं। और दोस्तों इसके अंदर देखिए स्टेटर है, ये स्टेटर के अंदर पे हमारा वाइंडिंग किया गया रहता है, कॉपर वाइंडिंग। तो दोस्तों ये जो होता है हमारा, ये हमारा मैग्नेट क्रिएट करने के लिए रहता है, यही एक मैग्नेट क्रिएट करता है। तो मैग्नेट जब क्रिएट होता है तो उसी मैग्नेट के ये जो हमारा ये कंडक्टर है, इसके अंदर जब मूव पास होता है तो ये हमारा रोटेट करने लगता है। बाकी ये जो फार्मूला है मोटर का कैसे काम करता है वो आप किस, आप नेट से सर्च करके देख सकते हैं, या फिर अगर आपको नहीं जानना है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो दोस्तों ये हमारा स्टेटर हो गया, स्टेटर वाइंडिंग, और ये हमारा हो गया रोटर वाइंडिंग। ये रोटर है, इसका एक आर्मेचर है, और ये हमारे गाइड प्लेट है। तो गाइड प्लेट को यहाँ से हम बाहर कर लेते हैं। अब दोस्तों देखिए इसमें ये जो हमारा आर्मेचर का जो पार्ट है, तो इसको हम गाइड प्लेट को हम बाहर निकालेंगे। तो बाहर गाइड प्लेट को बाहर निकालने के लिए दोस्तों ये जो हमारा ये देखिए यहाँ पे बेयरिंग दिया गया रहता है दोनों साइड में, इस साइड में भी बेयरिंग रहता है, इस साइड में भी बेयरिंग रहता है। तो एक बैक साइड में एक फ्रंट साइड में यहाँ पे बेयरिंग दिया गया रहता है। तो दोस्तों इस बेयरिंग को बाहर कर लेंगे। बेयरिंग को बाहर करने के लिए यहाँ पे एक बोल्ट दिया गया रहता है, नट, इस नट को खोलना पड़ता है। तो दोस्तों दोस्तों ये जो हमारा रोटर है, तो रोटर के अंदर दोस्तों ये देखिए हमारा ये जो दिख रहा है आपको बार जो ये दिख रहा है यहाँ पे, इसी को बोलते हैं कम्यूटेटर। ये जो हमारा रोटर के जो पार्ट्स होते हैं, तो ये हमारा टूथ होता है, इसको स्टेक टूथ बोलते हैं। जो हमारा ये पूरा आर्मेचर का स्टेक होता है पूरा इतना दूर, ये हमारा आर्मेचर का स्टेक होता है, इसको टूथ बोलते हैं, आर्मेचर टूथ, स्टेक टूथ भी जिसको बोलते हैं। और ये दोस्तों हमारा होता है कम्यूटेटर बार, ये कम्यूटेटर जो बार होता है, तो दोस्तों ये जो हमारा कार्बन ब्रश होता है, ये कार्बन ब्रश देखिए इसके ऊपर स्लाइड करता रहता है, ये जब घूमता है इसके ऊपर टच रहता है, स्लाइडिंग कंटेक्ट इसके ऊपर कंटिन्यूस बना रहता है। तो इसके बीच में और ये जो हमारा स्टेटर होता है उसके बीच में पावर का ट्रांसफॉर्मेशन ट्रांसफ़र होता रहता है। तो ये जो इसका वर्किंग था। अब दोस्तों देख सकते हैं ये जो हमारा कम्यूटेटर बार है ये हमारा डैमेज हो चुका है, यानी कि टूट चुका है। तो दोस्तों क्या हो रहा है कि ये जो हमारा देखिए यहाँ पे जो हमारा कार्बन ब्रश है, ये देखिए ये हमारा जो कार्बन ब्रश है, ये ये कार्बन ब्रश हमारा इस पर टच में रहता है। तो दोस्तों जब ये रोटेट कर कर रहा है तो रोटेट करता हुआ तो ये हमारा कार्बन जो ब्रश है ये आके इसी गैप में फंस जा रहा है। तो जब दोस्तों ये फंस रहा होगा तो ये हमारा नहीं नाच रहा होगा, यानी कि जब ये नहीं मूव कर रहे तो इस पर लोड ज़्यादा आ रहा होगा मूव करने के लिए, इसीलिए यहाँ पे स्पार्क आ रहा है। यानी कि दोस्तों जो मेन लफड़ा है वो हमारा आर्मेचर का है, यानी कि आर्मेचर यहाँ से डैमेज हो चुका है। यानी कि दोस्तों अगर आप यहाँ पे अगर प्रॉब्लम पकड़ लिए तो सॉल्यूशन भी आपको पता होना चाहिए कि अगर प्रॉब्लम यहाँ पे इसका आर्मेचर का है, कम्यूटेटर बार यानी कि डैमेज है, तो आपको पूरा आर्मेचर बदलना पड़ेगा। तो यानी दोस्तों इसका जो अलग से आप आर्मेचर इसका चेंज करेंगे तो हमारा जो grinder है वो हमारा ओके हो जाएगा, इसमें कोई दूसरा प्रॉब्लम नहीं दिख रहा है, ये हमारा ये आर्मेचर का ही प्रॉब्लम है। तो आप आर्मेचर लेने जाएंगे मार्केट में तो 400-500 का एक आर्मेचर आता है, बढ़िया आर्मेचर, आप उसको लगाएंगे दूसरा ला के तो ये हमारा सही से काम करने लगेगा। तो दोस्तों यहाँ से एक नट दिया गया था, उस नट को आप यहाँ से कहीं इसको टाइट पकड़ के इस नट को खोलेंगे तो ये हमारा बेयरिंग बाहर आ जाएगा, बेयरिंग के साथ में इसका गियर भी बाहर आ जाएगा।
और इसके बाद का इतना जो पार्ट्स होता है, ये हमारा नया मिल जाता है। तो उस नए वाले को लाना, उसमें फिर गियरिंग, बियरिंग और गियर को लगा के आप तुरंत इसमें फिक्स कीजिए, फिर हमारा ओके हो जाएगा। तो दोस्तों, ये था इसका प्रॉब्लम मेन, ये स्पार्किंग का रीजन क्या था स्पार्क होने का, कि ये हमारा जो आर्मेचर है उसका कम्यूटेटर जो बार है वो हमारा डैमेज हो चुका है। तो उसके डैमेज होने की वजह से इस पर लोड ज़्यादा पड़ रहा है, लोड ज़्यादा यानी करंट ज़्यादा ले रहा है, तो इसलिए यहाँ पे स्पार्किंग आ रहा है, क्योंकि इसकी कैपेसिटी नहीं है उतना करंट झेलने की, तो उससे ज़्यादा करंट नहीं ले रहा, तो इसलिए स्पार्क हो रहा है। तो यही था इसका प्रॉब्लम दोस्तों। तो दोस्तों इसको हम बोलते हैं पूरा आर्मेचर असेंबली। ये पूरा हमारा इतना दूर आर्मेचर का असेंबली होता है। और इतना इसके अंदर देखिए हमारा इतना जो पार्ट है वो हमारा स्टेटर का असेंबली है। स्टेटर यानी कि इसके अंदर स्टेटर का पार्ट है जो फिक्स रहता है, और ये हमारा आर्मेचर है, ये हमारा मूव करता है यानी कि ये रोटेट करता है। और ये देखिए हमारे दोनों साइड में कार्बन ब्रश दिया गया रहता है, इसका भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आता है दोस्तों। मैक्सिमम जो हमारा ये जो grinder cutter इस सब जो सेट होता है उनमें ज़्यादातर इसी कार्बन ब्रश का ही प्रॉब्लम आता है। तो हमें पता नहीं रहता है दोस्तों कि प्रॉब्लम क्या है, छोटी छोटी प्रॉब्लम रहता है और हम दुकान पर लेके जाते हैं तो छोटी छोटी ये मटेरियल चेंज करने के लिए बहुत ज़्यादा पैसा मांगने लगते हैं। तो दोस्तों ऐसे प्रॉब्लम आए तो आप खुद से भी चेक कर सकते हैं। तो तो दोस्तों अगर आपको इसमें कुछ और जानकारी पूछना हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं कि अगर किसी आपके किस कोई और प्रॉब्लम आ रहा है आपके grinder या कटर में तो आप हमें कमेंट कीजिए, हम आपको उसका सोल्यूशन देंगे। तो दोस्तों ये इसके सारे पार्ट्स हो गए अलग अलग। अब ये दोस्तों इसका असेंबली है, ये गियर असेंबली है, इसके अंदर में गियर रहता है, एंगल एंगल जो मूव कराए रोटेट कराने के लिए गियर दिया गया रहता है वो इसके अंदर में रहता है, और एक सर्कलिप के थ्रू यहाँ पे पैक रहता है। और इसको बोलते हैं दोस्तों स्पेंडल, यानी कि स्पेंडल ये जो हमारा बाहरी जो फ्लेंज है, आउटर फ्लेंज इसको बोलते हैं। इसी आउटर फ्लेंज, दो इसमें फ्लेंज रहता है, एक इनर फ्लेंज एक आउटर फ्लेंज। इन्हीं दोनों फ्लेंज के बीच में हम व्हील्स को टाइट करते हैं। तो दोस्तों इस व्हील्स के बाद जो जिसमें ये व्हील्स टाइट किया गया रहता है उसको स्पेंडल बोलते हैं, जो यहाँ पे रोटेट कर रहा है, और उसमें अंदर में आप देख सकते हैं। चलिए दोस्तों इसको भी खोल के आपको दिखाई देते हैं ताकि आपको आगे कन्फ्यूजन ना हो। दोस्तों ऐसे छोटी छोटी जो प्रॉब्लम होती हैं वो आप खुद से भी चेक कर सकते हैं, खुद से भी रिपेयर कर सकते हैं। आपको दुकान जाने की कोई आवश्यकता नहीं है। ग्रीस आपको लुब्रिकेंट घर पे ही मिल, अधिकतर मिल ही जाया करता है। आपको ज़्यादातर प्रॉब्लम आता है, आप इसको खोलिए और खोलने के टाइम बस आपको ये ध्यान देना है कि हम जो इसको खोल रहे हैं कौन सा पार्ट्स कहाँ पे था, वो ध्यान होना चाहिए, ताकि हम दोबारा जब इसको असेंबल करें तो आसानी से असेंबल हो जाए। और इसको क्लीनर से क्लीन करके लुब्रिकेंट वगैरह लगा के अच्छे से फिक्स कीजिए, ये सही हो जाते हैं, इसमें कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आता है। तो दोस्तों इसको ये हमारा खुल गया, ये देखिए गियर असेंबली है। इसके अंदर पार्ट्स में देखिए देखिए इसमें ढेर सारा इसमें ऑयल वो दिया है, लुब्रिकेंट दिया गया है, ग्रीस लगाया हुआ है। और दोस्तों यही हमारा गियर एक है, देखिए स्पाइरल टाइप का ये हमारे गियर है, बेवल गियर इसको बोलते हैं, दो गियर होता है। तो दोस्तों ये हमारा आर्मेचर है, ये आर्मेचर में भी एक गियर लगा रहता है। और ये दोस्तों इस प्रकार से देखिए, जब ये ऐसे मूव करता है तो ये हमारा देखिए इसको ये ऐसे मूव करा रहा है। तो आप समझ गए होंगे कि इसका अंदर का जो वर्किंग प्रिंसिपल है वो कैसे इसको एंगल में रोटेट करा रहा है। तो दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि ये काम कैसे करता है हमारा Angle grinder और इसमें प्रॉब्लम क्या आता है और उसका सोल्यूशन क्या हो सकता है। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए दोस्तों इसको अच्छे से हम पूरा पैक कर देते हैं और पैक करके फिर मिलते हैं आपको दूसरे वीडियो में। अब दोस्तों अगर ये आपको ये ख़राब है तो हमारे पास अभी नया है नहीं, लेकिन हम आपको बता दिए दोस्तों आप ये मार्केट से नया ले आइए, नया इसको फिर ये आउट इसका जो कवर है पूरा इसको लगाने के बाद गियरिंग और बियर लगाने के बाद पूरा इसमें नया डालना है। तो दोस्तों चलिए इसको डाल के दिखाते हैं कैसे इसको पैक करते हैं। आपको आराम से इसमें इसको पैक करना है। दोस्तों इसके पहले यहाँ पे इसको लगाना है आपको, उसके बाद तब इसको आर्मेचर को इसमें डालना है। देखिए दोस्तों जब ये आर्मेचर हमारा पूरा प्रॉपर इस पर बैठ जाए, उसके बाद दोस्तों हमारा ये जो कार्बन ब्रश है, कार्बन ब्रश को इसमें फिक्स करना है। तो देखिए इस साइड का इसका पूरा दिया है स्पेस, कहाँ पे इसको लगाना है, कोई इसमें गड़बड़ होने के चांस नहीं है। आप यहाँ पे लगाइए और इसका स्क्रू जो है स्क्रू को माउंट कर देना है। यहाँ पे स्क्रू डालिए और स्क्रू के साथ इसमें टाइट कीजिए और फिक्स करना है। उसी प्रकार से दोस्तों देखिए दूसरे साइड वाला भी यहाँ पे करना है। ये देख सकते हैं यहाँ पे कम्यूटेटर बार यहाँ पे दिख रहा है आपको।
तो इसी कम्यूटेटर बार पे हमारा ये देखिए, ये हमारा कार्बन ब्रश जो होता है वो स्लाइड करता रहे, ये रोटेट करता है तो इसके ऊपर कंटेक्ट में रहता है और ये ज़्यादा घिस जाता है तो दोस्तों कंटेक्ट नहीं बना पाता है, इसीलिए यहाँ पे पावर ट्रांसफ़र नहीं होता है स्टेटर और आर्मेचर के बीच में, तो ये हमारा चलता नहीं है। तो यही प्रॉब्लम इसमें भी ज़्यादातर आता है। चलिए इसको भी हम लगा देते हैं। और लगाने के टाइम दोस्तों ध्यान रखेंगे इसका जो कार्बन ब्रश है इसको अच्छे से उसके ऊपर लगाना चाहिए। हाँ, ये हमारा फिक्स हो गया। आपको ध्यान देना है यहाँ पे ताकि ये जो हमारा कार्बन ब्रश है वो बार के ऊपर प्रॉपर फिक्स हुआ है कि नहीं, वो ध्यान में होना चाहिए। उसके बाद फिर इसका स्क्रू टाइट करेंगे। तो दोस्तों ये हमारा हो गया, कार्बन ब्रश दोनों साइड से लग गया है। अब ये वायरिंग को अंदर फिक्स करके अच्छे से। अब बारी है दोस्तों, ये जो साइड में हमारा प्लग दिया गया रहता है, कवर दिया रहता है इसका प्रोटेक्शन के लिए, यानी कि जो कार्बन ब्रश है उसके गाइडिंग के लिए यहाँ पे, तो हम इसको भी लगा लेंगे यहाँ से। ये हो गया दोस्तों हमारा फिक्स हो गया। और फिक्स होने के बाद सारे स्क्रू को हम प्रॉपर इसमें टाइट कर लेते हैं। तो दोस्तों ये हमारा इस साइड से फिक्स हो गया। अब इसका जो गियर असेंबली है उसको इसमें पूरा इंस्टॉल कर लेते हैं। तो गियर असेंबली इसको इंस्टॉल करने के लिए देखिए ये हो गया। अब इसको हमारा बोल्ट लगा के पूरा अच्छे से इसमें प्रॉपर इसमें टाइट कर देना है।
तो दोस्तों ये हमारा हो गया पूरी तरीके से पैक। अगर हम इसमें नया वाला आर्मेचर डाले होते दोस्तों तो ये आराम से प्रॉपर चलता, क्योंकि आपके सामने दिखा था कि इसमें आर्मेचर टूटा हुआ था। तो हम नया अगर इसमें आर्मेचर डालेंगे तो हमारा ओके हो जाएगा, ग्राइंडर काम करने लगेगा। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी दूसरे अच्छे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।